स्वागत है आपके को नई वीडियो में। भाई रात ऑल्ट कॉइन्स से बहुत ज़्यादा पैसा बाहर निकाला गया है, क्या है प्रूफ मैं आपको दिखाने वाला हूँ और मार्केट की अपडेट मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। सबसे पहले आप बिटकॉइन को ही देख लो। भाई बिटकॉइन हमारा लगातार फॉल कर रहा है और सत्ताईस हज़ार तीन सौ के करीब हम मार्केट में आ चुके हैं। नेक्स्ट मूव क्या होगा ये मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले बात करते हैं कि भैया जो ऑल्ट कॉइन्स हैं उनके अंदर ये जो हाल है आज जो हमें देखने के लिए मिल रहा है ये क्यों हुआ है। तो यहाँ पर आप देख लो तीन परसेंट आपका बिटकॉइन डाउन है। उसके अलावा आप देखोगे इथीरियम यहाँ पर चार परसेंट डाउन है। बी एन बी देख लो आप, हमारा थोड़ा सा पॉजिटिव है, बाकी सारे ऑल्ट कॉइन्स यहाँ पर भाई आपके छः परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट, नौ परसेंट तक डाउन है। इसका सबसे बड़ा रीज़न क्या है? सबसे बड़ा रीज़न इसका भाई एक ही है कि जो हमारी टोटल मार्केट कैप है, टोटल मार्केट कैप है भाई वो काफ़ी नीचे फॉल करी है, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर टोटल मार्केट कैप आप देखोगे तो भाई लगातार हमारी फॉल कर रही है। अब इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ भाई कि जो पैसा ऑल्ट कॉइन्स के अंदर पड़ा हुआ है वो निकला है, ठीक है। अब यहाँ से आप देखोगे तो हमारा जो टॉप था वो लगभग था आपका 657 बिलियन, जब मार्केट में ऑल्ट कॉइन्स आपके लगातार बूम कर रहे थे, और आज की डेट में जो है वो है 592 बिलियन, यानी कि लगभग 11% हमारा जो टोटल मार्केट कैप है। मैं आपको पहले बता दूं उसमें बिटकॉइन की मार्केट कैप इंक्लूड नहीं है, ठीक है। पैसा जो बिटकॉइन में पड़ा हुआ है वो इंक्लूड नहीं है, ये सिर्फ ऑल्ट कॉइन्स का पैसा जो कि बाहर निकला है। तो यहाँ पर 11% का फॉल आया है। साथ ही साथ अगर मैं आपको दिखाऊँ बिटकॉइन की डोमिनेंस, तो भाई बिटकॉइन की डोमिनेंस भी गिर रही है। अब आपके दिमाग में सवाल आएगा कि भैया अच्छा बिटकॉइन की डोमिनेंस भी गिर रही है, यानी कि बिटकॉइन के अंदर भी पैसा नहीं आया, ठीक है, ऑल्ट कॉइन्स के अंदर भी पैसा नहीं आया, तो पैसा गया कहाँ? आप पहले बिटकॉइन की डोमिनेंस देख लो, तो यहाँ पर भी आपका अच्छा खासा फॉल आ रहा है। तो भाई मैं आपको बताता हूँ कि पैसा गया कहाँ। पैसा गया है U S D T dot D, यानी कि usdt जो हमारे स्टेबल टोकन है उनकी जो डोमिनेंस है वो लगातार बढ़ रही है। तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो, ये जो अब आ रहा है ना मार्केट में, ये जो आपका कह सकते हो 11-12% का जो इंक्रीमेंट आया है भाई, यही crypto करेंसी मार्केट को लेके डूब रहा है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको पहले भी समझाया था कि अगर usdt की डोमिनेंस बढ़ती है तो बिटकॉइन आपका गिरता है, ठीक है। अगर ये गिरेगी usdt की डोमिनेंस तो बिटकॉइन आपका बढ़ेगा, सिंपल, क्लियर। अब usdt के अंदर पैसा आ रहा है, इसका मतलब क्या है कि जो इन्वेस्टर्स हैं मार्केट में, जो ट्रेडर्स हैं, वो क्या कर रहे हैं, अपने जो crypto है उसको सेल करके बिटकॉइन में कन्वर्ट नहीं कर रहे, अपनी जितनी भी crypto है उसको सेल करके कहाँ usdt जो हमारे स्टेबल टोकन है उनके अंदर ट्रांसफ़र कर रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब सिंपल भाई ये है कि अभी जो हमारे ट्रेडर्स हैं या आप कह सकते हो वेल्स हैं, वो रेडी नहीं है मार्केट में पार्टिसिपेट करने के लिए। लेकिन क्या ये रेडी नहीं होने के, क्या ये आगे रेडी कब होंगे, मतलब कब जाके ये जो लोग हैं ये आपका crypto के अंदर इन्वेस्टमेंट करेंगे? तो आइए इसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले मैं आपको बिटकॉइन के चार्ट के ऊपर लेके चलता हूँ और थोड़ा सा यहाँ पर कंडीशन समझाता हूँ कि बिटकॉइन का मूवमेंट नेक्स्ट हमारा क्या होगा। तो फिलहाल आप बिटकॉइन को यहाँ पर आप देख सकते हो, चार घंटे का चार्ट मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ।
ठीक है, बिटकॉइन में लगातार फॉल है, ठीक है। अब आपको क्या देखना है, जहाँ पर बिटकॉइन है, देखिए यहाँ पर अभी कोई भी सपोर्ट नहीं है बिटकॉइन का। जहाँ पर ये सपोर्ट, मतलब जहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट है वो कहाँ पर है, वो आपके नीचे के लेवल से अभी सत्ताईस हज़ार तीन सौ के करीब ट्रेड कर रहा है। अगर बिटकॉइन का प्राइस आपका सत्ताईस हज़ार का लेवल तोड़ता है तो दो लेवल आने हमारे डेफिनेट हैं। वो कौन से हैं? पहला लेवल है आपका पच्चीस हज़ार सात सौ और दूसरा लेवल है हमारा चौबीस हज़ार आठ सौ, ठीक है। दो लेवल हमारे आएंगे मार्केट में, ये लेवल हमारे दो आने वाले हैं नीचे के, तो इन चीज़ों को ध्यान रखना। और ये जो चार्ट है मैं काफ़ी पहले से फॉलो कर रहा हूँ लगातार। आप देखो जो हमारा चार्ट है ना, यहाँ पर जब भी हमारे सपोर्ट एरिया पे आया प्राइस, जैसे कि पहले सपोर्ट एरिया पे आया था, आ, ये था हमारा पहला सपोर्ट एरिया, तो यहाँ से हमें अच्छा खासा ऊपर की साइड बाउंस मिला था। फिर हमारा जो सेकंड सपोर्ट एरिया था वो ये था, यहाँ से हमें अच्छा खासा बाउंस मिला। अब हमारा थर्ड सपोर्ट एरिया थोड़ा सा नीचे है। खैर मुझे लगता है कि बिटकॉइन में अगर आपको थोड़ा सा भी फॉल दिखता है सत्ताईस हज़ार से नीचे तो गेट रेडी, फिर हम आराम से आराम से पच्चीस हज़ार आठ सौ और चौबीस हज़ार आठ सौ के करीब हम आ रहे हैं, ठीक है भाई। ये बात आपके सामने क्लियर है, इस बात को आप क्लियर रखिएगा। बाकी ऑल्ट कॉइन्स में ये आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है मेरे भाई एक्लुमेट करने की। जैसे कि अगर मैं आपको डेली में दिखाऊं तो बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स ऐसे भी हैं, देखिए बहुत सारे ऑल्ट कॉइन ऐसे भी हैं जो कि डेली में अपना जो आरएसआई है उसको नीचे टच कर रहे हैं, नीचे वाले लेवल को टच कर रहे हैं। यानी कि जब भी प्राइस इस लेवल को टच करता है आरएसआई में तो वो ओवरबॉट में, ओवरसोल्ड में चले जाता है। तो बहुत सारे ऑल्ट कॉइन ऐसे जो कि ओवरसोल्ड में जाने वाले हैं, तो इन ऑल्ट कॉइन्स के ऊपर अपनी नज़र बना के रखिएगा। जैसे कि पहले ऑल्ट कॉइन हम देख लें लिंक, दूसरा हमारा बीसीएच, ठीक है, तीसरा हमारा डोडो, डोडो अभी हमारा काफ़ी नीचे नहीं गिरा, एंकर देख लीजिए आप, मैटिक देख लीजिए। और अगर आपको ज़्यादा जानना है मेरे भाई कि इस crash में आपको कौन से ऑल्ट कॉइन बाय करने चाहिए, तो मैंने ऑलरेडी आपको बता के रखा हुआ है कि भैया आप कौन से ऑल्ट कॉइन बाय करके रख सकते हैं। भाई आप मेरे चैनल पर जाके देखिए, मैंने आपको ऑलरेडी बता के रखा हुआ है कि आपको कौन से ऑल्ट कॉइन बाय करने चाहिए इस crash के अंदर। कल ही मैंने आपके लिए वीडियो बना दी है, तो ये वाली जाके वीडियो ज़रूर जाके देखिएगा, पांच हिडन ऑल्ट कॉइन्स। इसमें मैंने आपको बताया कि भैया ये ऑल्ट कॉइन जो है ये आप एक्लुमेट करके रख लो, जब भी crash आएगा। और जब भी वीडियो बनाई थी मैंने तब भी आपसे कहा था कि भैया crash आएगा तो ये ऑल्ट कॉइन्स आपको एक्लुमेट करने हैं, ठीक है। तो इन ऑल्ट कॉइन्स को आपको एक्लुमेट भी करना है। मार्केट की कंडीशन जो है अभी घबराओ मत देख के। शॉर्ट टर्म में भाई अप डाउन अप डाउन रहेगी, लॉन्ग टर्म में हम बुलिश हैं फॉर श्योर, ठीक है। और लॉन्ग टर्म के हिसाब से ही हमें चलना चाहिए। शॉर्ट टर्म में जो अपनी ट्रेडिंग है उसको थोड़ा सा चेंज करिएगा। शॉर्ट टर्म में क्या है, ट्रेडिंग थोड़ा सा कम करिएगा। अपना स्पॉट पे जो आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है ना नीचे डिप बाई करने की, डिप बाई करते हुए चलिए, क्योंकि ये जो डिप बाइंग की अपॉर्चुनिटी है ये आने वाले कुछ हफ्तों में ही आपको अच्छा रिटर्न बना के दे देगी। हमेशा थोड़ा सा पैसा साइड में निकाल के रखो ताकि अगर crash आए तो भाई उस crash में आप यहाँ पर बैठे ना रह जाएं, देखते ना रह जाएं, कुछ एक्लुमेट भी कर पाएँ, ठीक है मेरे भाई। तो ये बात आप समझो। बाकी कुछ ऑल्ट कॉइन्स जो मैं आपके सामने रख दूंगा आने वाले टाइम में, और ऑलरेडी रख भी दी है वीडियो के थ्रू, तो जाके ज़रूर देख लेना। Bye, take care and be safe. Crypto currency जिंदाबाद, crypto market जिंदाबाद, crypto इन्वेस्टर जिंदाबाद।